Guys welcome to English education students आज हम पढ़ रहे हैं class 8 की honeydew बुक की फोर्थ poem जिसका नाम है the last bargain. इससे पहले हम अपने चैप्टर्स को कंप्लीट कर चुके हैं, तीन चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं और इस poem का चैप्टर भी हमने पढ़ लिया है। अगर आपने वो नहीं पढ़े हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist का लिंक आपको मिलने वाला है, वहाँ से आप सभी चैप्टर को रीड कर सकती हैं। और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। तो बार्गेन का मतलब होता है सौदा करना। तो ये जो poem है ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई, जो बहुत फेमस पोएट, राइटर और नॉवलिस्ट थे। तो ये जो poem उन्होंने लिखी है इसमें उन्होंने बताया है कि एक डेली वेज पर करने वाला एक काम करने वाला एक पर्सन होता है और किस तरह से उसे बहुत सारे ऑफर आते हैं लेकिन वो उन सभी को ठुकराता है। एट लास्ट वो एक बच्चे के साथ बार्गेन कर लेता है, सौदा कर लेता है। तो जानी जानते हैं कि किस तरह से जो एक डेली बेसिस पे काम करने वाला पर्सन होता है बच्चे के साथ कैसे खुश हो जाता है काम करने के लिए। A bargain is an agreement in which two parties parties promise to do something for each other. तो यहाँ पर बार्गेन को समझाया गया है। बार्गेन क्या होता है, एक ऐसा एग्रीमेंट होता है, एक ऐसा समझौता होता है जिसमें दो पार्टीज होती हैं और वो एक दूसरे से सौदा कर लेती हैं। तो यहाँ पर ये जो poem है इसमें समवन यानी कि एक मजदूर के बारे में बताया गया है। लुकिंग फॉर का मतलब होता है सर्चिंग, वो सर्च कर रहा है, काम की तलाश में है वो, और वेट कर रहा है कि कोई उसे हायर करे। हायर का मतलब है उसे कोई किराए पर खरीदे और काम कराए। तो उसे बहुत सारे सौदे उसके सामने होते हैं, उसके सामने बहुत सारे समझौते रखे जाते हैं, लेकिन वो जो है उसके लिए वर्थलेस होते हैं, उनकी कोई कीमत नहीं होती है। वो फिर दोबारा कोशिश करता है लेकिन उसे वो भी पसंद नहीं आते। और अंत में क्या होता है, अंत में जो वो समझौता करता है उससे वो बहुत खुश हो जाता है और वो उसके लिए उसे कुछ भी नहीं मिलता है, फिर भी वो बहुत खुश हो जाता है। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे व्हाट इज़ द बार्गेन, वो बार्गेन क्या था, वो सौदा क्या था और वो इतना ज़्यादा अच्छा, सबसे अच्छा क्यों था। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर एक छोटा लड़का है और ये मजदूर है जो यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो poem को स्टार्ट करते हैं। Come and hire me I cried while in the morning I was walking on the stone paved road. तो यहाँ पर जो मजदूर है वो कहता है कि सुबह के समय जब मैं वॉक कर रहा था, मैं घूम रहा था, वो जो पत्थर की बनी हुई फुटपाथ थी मैं उसके ऊपर घूम रहा था, तो मैं क्या क्राई कर रहा था, क्या चिल्ला रहा था कि आओ और मुझे हायर करो। Sword in his in hand the king came in his chariot. Sword means होता है तलवार, चैरियोट मीन्स होता है रथ। He held my hand and said I will hire you with my power. तो जो किंग होता है वो मेरे हाथ को पकड़ता है और उसने कहा कि मैं तुम्हें हायर कर लूँगा अपनी पावर से, क्योंकि किंग होता है किंग के पास पावर होती है, तो वो कहता है कि मैं तुम्हें अपनी पावर से हायर कर लूँगा। But His power his power counted for naught naught का मतलब है nothing and he went away in his chariot लेकिन जो मजदूर होता है वो कहता है कि तुम्हारी जो पावर है वो मेरे लिए कुछ भी नहीं है और जो किंग होता है वो अपने रथ में वापस चला जाता है। आगे देखते हैं। In the heat of the mid day the house is stood with shut doors. I wandered along the crooked lane. An old man came out with his bag of gold. He pondered and said, I will hire you with my money. I wait. He weighed his coins one by one, but I turned away. तो यहाँ पर देखिए जो मजदूर है वो बताता है कि अब दोपहर की बात है, मिड डे की बात है और उस समय बहुत गर्मी हो रही थी और सभी जो घर थे उनके दरवाजे बंद थे, बंद हो गए थे उनके दरवाजे गर्मी की वजह से। आई वंडर्ड, वंडर्ड का मतलब होता है घूमना या भटकना। क्रोक्ड मीन्स होता है टेढ़ी मेढ़ी, लेन मीन्स होता है गलियाँ। तो वो जो टेढ़ी मेढ़ी गलियाँ थी वहाँ पर मैं वहाँ पर घूम रहा था। तभी एक ओल्ड मैन आता है जो बहुत रिच होता है और उसके पास जो बैग होता है वो भरा रहता है गोल्ड ऑफ बैग, बैग जो होता है उसका गोल्ड कॉइन से भरा रहता है। ही पोंडर्ड, पोंडर्ड मीन्स होता है सोचना समझना। वो सोचता है और कहता है I will hire you with my money, कि मैं तुम्हें हायर कर लूँगा अपने पैसों से, जो मेरे पास धन है, जो गोल्ड कॉइन है, मैं उनसे तुम्हें हायर कर लूँगा। He weighed his coin one by one, वो मेरे सामने अपने एक एक करके सिक्के रख देता है, बट लेकिन I turn away, लेकिन मैं वहाँ से चला जाता हूँ। तो यहाँ पर आपने देखा कि उसे लालच भी दिया जा रहा है, लेकिन जो मजदूर है वो लालच में बिल्कुल भी नहीं आता है, ना तो पावर ना गोल्ड, किसी के लालच में नहीं आता है। It was evening, अब शाम की बात है। The garden hedge was all aflower. The the fair maid came out and said, I will hire you with a smile. Her smile paled and melted into tears and she went back alone into the dark. देखिए अब इवनिंग हो जाती है, जो गार्डन था, जो बगीचा था वहाँ पर वो फूलों से भरा हुआ था। उसमें एक फेयर मेड मतलब एक सुंदर औरत आती है, परी की तरह सुंदर होती है। आकर वो कहती है मैं तुम्हें हायर कर लूँगी। किससे? अपने स्माइल के साथ। मैं अपने स्माइल के साथ तुम्हें हायर कर लूँगी। हर स्माइल पेल्ड, पेल्ड मीन्स होता है फीकी पड़ जाना, एंड मेल्टेड पिघल जाना या धुल जाना। तो उसकी जो स्माइल होती है वो पीली पड़ जाती है, फीकी पड़ जाती है और किसमें बदल जाती है? टीयर्स में बदल जाती है। टीयर्स मीन्स होता है आंसू, आंसुओं में बदल जाती है। And she went back alone into the dark, और वो अंधकार में वापस चली जाती है।
The sun glistened on the sand and the sea wave broke waywardly. तो ग्लिस्टन मीन्स होता है चमकना, सैंड मीन्स होता है रेत। अब जो रेत है, अब आगे जो मजदूर है वो बता रहा है कि जो रेत हो, जो सन होता है वो चमक रहा था रेत पर, रेत पर उसकी परछाई पड़ रही थी, उसकी किरणें पड़ रही थी और वो रेत जो है चमक रहा था। और जो समुद्र था उसकी लहरें, वे वाइडली का मतलब है आगे की तरफ वो बढ़ रही थी। A child sat playing with shells, और वहीं पर एक बच्चा था जो किसके साथ खेल रहा था, जो शेल्स थे वहाँ पर, सीप थे, मोतियाँ थी, शंख थी, उनसे खेल रहा था। He raised his head and seemed to know me and said, और तभी उसने क्या किया, अपना सिर ऊपर उठाया और ऐसा लग रहा था, सीम्ड मतलब ऐसा प्रतीत हो रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे कि वो मुझे जानता है। और उसने कहा, I hire you with nothing, मैं तुम्हें हायर करता हूँ, पर उसके पास कुछ नहीं था। वो कह रहा है कि मैं, मैं कुछ नहीं दूंगा और मैं तुम्हें हायर करता हूँ। From henceforward that bargain struck in child's play. और तभी जो मजदूर होता है वो कहता है कि ये जो सौदा था ये उसे पसंद आता है, बच्चे के साथ खेलना, बच्चे का जो खेल होता है वहाँ पर वो उसे पसंद आता है। Made me a free man, और उससे वो एक फ्री मैन, एक स्वतंत्र इंसान बनता है, यानी कि पहले से ज़्यादा वो खुश रहता है, उसे खुशी मिलती है वहाँ पर। तो ये poem लिखी गई थी रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। तो यहाँ पर आपने जाना कि हमारी poem के फर्स्ट स्टेंजा में एक किंग होता है जो उसे अपनी पावर से हायर करना चाहता है। सेकंड स्टेंजा में हमने देखा कि एक रिच पर्सन होता है जो उसे अपने गोल्ड से हायर करना चाहता है। और थर्ड स्टेंजा में हमने देखा कि एक लेडी होती है सुंदर सी, वो उसे अपनी स्माइल से हायर करना चाहती है। लेकिन हम लास्ट स्टेंजा में देखते हैं कि एक बच्चा उसे हायर करता है और उसके बदले में उसे कुछ भी नहीं देता है, लेकिन वो जो मजदूर था वो पहले से बहुत ज़्यादा खुश रहता है। तो कैसी लगी आपको poem, एक लाइक करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।